दोस्तों नवसकार आए आज हम इत्यास की एक प्रशनोत्री देखते हैं जिसमें महातुपोण हमने 15 प्रसन लिये हुए हैं जो के इत्यास के बहुती महातुपोण प्रसन है और ये प्रसनोत्री आगे जारी ही रहेगी इसलिए आप लोग हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लें जिससे के आने वाली भी प्रसनोत्री आपको मिल जाए तो दोस्तों देखते हैं हम ये पहला प्रशन जिस प्रशन है कि मास्टर दा के नाम से विख्यात सुतंतरता सेनानी का मूल नाम क्या था यानि कौन से सुतंतरता सेनानी थे और उनका नाम असली नाम क्या था जिने के मास्टर दा के नाम से जानते हैं तो दोस्तों मास्टर दा के नाम से विख्यात जो सुतंतरदा सेनानी थे उनका नाम था सूरिसेन और ये सूर सेन जो थे वो रिपब्लिकन आर्मी के संस्थाफक भी थे और इन्होंने असयोग अंदोलन में भाग लिया और उसके बाद में ये राष्ट्रिये स्कूल के जो थे सिच्छक बने इसलिए इन्हें माश्टरदा के नम से जानते हैं अगला प्रसन है कि भारतिये राष्ट्रिये कांग्रेश की स्थाफना कब और कहां होई थी तो दोस्तो भारतिये राष्ट्रिये कांग्रेश की स्थाफना 1885 में होई थी और ये कब और कहां होई थी तो दोस्तो इसके लिए 28 से और 31 दिसंबर तक एक सम्मेलन बुलाया गया और यह सम्मेलन जो था वो बंबाई में आयोजित किया और बंबाई में एक कालिज था संस्क्रत विद्विद्याले जिसका नाम था गोकुल दास तेजपाल कालिज और यह इस कालिज में ही 22 पत्रकार तथा बकील लोग इखटे हुए थे और इन लोगों ने मिलकर एक संस्ता का गठन किया जिसका नाम भारतिय राष्ट्रिय कांग्रेस पड़ा और यह संस्ता जो थी वो यह संस्ता जो थी 31 दिसंबर 1850 इस संस्ता के जो थे अध्यक्ष दो थे वो ब्योमेश चंद्र बनरजी बनाये गए तथा इस संस्ता के जो संस्तापक थे उन संस्तापक का नाम ए ओ ह्यूम था जो के एक अंग्रेद थे अगला प्रशन है कि भारत में सुप्रिम कोट की इस्तापना कब होई तो दोस्तो भारत में सुप्रिम कोट की इस्तापना रेगूलेटिंग एक्ट के तहट जो के 1773 में रेगूलेटिंग एक्ट आया था वहीं 1774 में जो था वो सुप्रिम कोट की इस्तापना हुई और यह सुप्रिम कोट उस समय कलकत्ता यानि बरतमान कोलकाता में इसकी साख तो बरतमान में यह सुप्रिम कोट जो है वो नई दिल्ली में है और इस सुप्रिम कोट के जो पर्थम मुख्य नियादीश थे तो बो नियादीश सर बिलियम इलीजा इमो थे वो पर्थम हमारे मुख्य नियादीश थे अगला है कि भारत में राष्ट्रिय ब्यापारियों के आगवन का ख्रम था यानि भारत में यूरोपी ब्यापारी कब कब आए वो और कौन पहले आया और कौन बाद में आया यह करम पूछ लिया है तो इसमें सबसे पहले जो आये थे वो थे पूर्टगाली और पूर्टगाली के बाद में आये थे डच और डच के बाद में आये थे अंग्रेज और अंग्रेजों के बाद में आये थे प्रांसिसी प्रान सिसी वहीं अगर हम इनके आने की किरम यानि के सन की बात करें तो यह 1400 और लगभग 98 में आये थे 1498 में आये थे और यह जो डच जो थे वह 1605 में आये थे अगला है यंग इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है तो दोस्तो यंग इंडिया पुस्तक के लेखक लाला लाजपत रहे हैं और उन्हों ने यंग इंडिया पुस्तक में एक सिद्दांत जिया था जिसे के सेफटी वाल्व सिध्दांत के नाम से जो मसौर है सेफटी की बाल्व परहिव सेफ्टी बाल इसे दांत इन्हों ने इस लिए दिया था क्योंकि अंग्रेजों ने जो राष्ट्रिय कांग्रेज कागठन किया था इन्हों ने बताया था कि यह राष्ट्रिय कांग्रेज अंग्रेजी सासन किये शेफ्टी बाल है जिसके द्वारा हर दयाल थे लाला हर दयाल और इस संस्ता की जो इस्थापना हुई थी वो अमेरिका के सेन फ्रांसिस्को सहर में हुई थी और इस संस्ता ने भारत की आजादी में काम किया है और भारत की आजादी में ये महत्वण भूंक्या निभाई है अगला प्रशन है कि मुसलिम लिंग की स्थापना हुई थी और मुसलिम की लिंग की स्थापना कब और कहां हुई थी यह हमें बताना है तो मुसलिम लिंग की स्थापना जो थी वो धाका में हुई थी मुसलिम लिंग की स्थापना धाका में हुई थी यह 1906 यह इस भी में धाका में हुई थी धाका में और इसके एक इस्थापना करता जो थे वो थे नवाब समी सली मुल्ला नवाब सली मुल्ला नवाब सली मुल्ला इसके जो थे वो संस्तापक थे अगला जलियों बाला बाक हत्या कांड की जाच के लिए बनाई गई समित कौन थी तो दोस्तों जलियों बाला हत्या कांड जो था 1919 में हुआ और 1919 में ही एक समित गठित की गई थी जिस समित को जो है वो हंटर कमीशन के नाम से जानते हैं हंटर कमीशन और इस हंटर कमीशन ने क्या किया कि जलियों बाला बाक के जो दोसी थे उन्हें कम से कम मिनिमम सजा देने का काम किया और सब जो था उस केस पर लीपा पूति कि अगला प्रशन है कि भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंब हुआ था तो दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन ये अगस्त में प्रारंब हुआ था और वो संथा 1942 यानि कि 9 अगस्त 1942 में और इसी सिद्धांत में यानि यही आंदोलन जब सुरू हुआ था तो इसी आंदोलन में महत्मा गांदी जी ने एक नारा दिया था जो नारा था करो या मरो करो या मरो का जो नारा था वो गांधी जी ने इसी आंदोलन में दिया था और ये अगस्त में सुरू हुआ था इसलिए इसे अगस्त आंदोलन के नाम से भी जानते हैं अगला प्रशन है कि गांधी इर्बिन समझोता हुआ था गांधी इर्बिन समझोता उन्हीं सो एकतिस में हुआ था और ये समझोता जो था एक बहुत लंभी पृकिरिया के तहत हुआ था यह समझोता 17 फरवरी से प्रारंब होकर और पांच मार्च तक यह बैठक चली थी उस पांच मार्च को ही इस में इस समझोते पर गांधी जी और इर्बिन जी ने जो था दस्तकत किये थे और उसी के तहट गांधी जी ने राष्ट्रिय भारती राष्ट्रिय कांग्रेस को गो बैठने वाला सासक कौन था तो दोस्तों तेरह वर्त की अलप आयू में राजगदी पर बैठने वाला सासक जो था वो अकबर था और यह अकबर बैरों खांके संरच्छण में पंजाम में था और वहीं जब इसे पता चला कि हमायूं की इम्रत्त हो गई तो बैरों खाने इ अगला प्रसन है अकबर के नौ रतनों के नाम बताईए तो दोस्तों अकबर के नौ रतन थे एक अकबर का मत्मती मंडल सा जिसमें के नौ विद्वान थे उन नौ विद्वानों को अकबर के नौ रतन के रूम में जाना जाता है तो वो अकबर के नौ रतन थे एक तो थे दो पियाजा और दूसरे थे हकीम इमाम हकीम इमाम हकीम इमाम हकीम इमाम और अबुल-फजल अबुल-फजल और शेख फैजी और अबुल-फजल और अबुल-रहीम में खान खाना अबुल-रहीम रहीम में खान खाना अब्दुल रहीम खान खाना और तांसेन तांसेन और राजा टोडरमल राजा टोडरमल और राजा बीरवल और राजा भगवान दाज तो ये अकवर के नौरतन थे अगला प्रसन है कि सर्ट टामस रो ने किस मुगल समराट से भारत में ब्यापार करने की अनुमत प्राप्त की थी वह कौन सा मुगल समराट था जिससे अंग्रियजों ने भारत में ब्यापार करने के लिए अनुमत प्राप्त कर ली थी तो वो समराट जहांगीर थे कमराट जहांगीर जिनके दर्वार में जाकर सर्टामस रो ने भारत में ब्यापार करने के लिए इस इंडिया कंपिनी को अनुमत प्रदान करवा दी अगला प्रशन है कि बंदे मातरम गीत के रचईता कौन है बंदे मातरम गीत के रचईता जो है वो है बंकिम चंदर चटर जी तो दोस्तों इस तने आज की ये प्रशनोतरी की स्रीज यही पर समाप्त करते हैं और ये स्रीज आपको अच्छी लगी हो और अगली स्रीज अगर चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें हम यता सिग्र अगली स्रीज लेकर आएंगे मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जये हिन